जनग रमने अगी नाजक जया है भालत भाग जबी राता पंजाब चिंद गुजरात मालाता नमस्कार आप देख रहे हिंदुस्तान की बात मैं हूँ आपके साथ रमन किसी की पर दिभाएं अगर निखर रही हो उन पर दिभाओं की दिखाने की कोशिस किया जाता है होता क्या है कि कभी कभी कुछ बच्चों की पर दिभाएं निखरती है लेकिन छाप छिप जाती है और पर दिभा निखर नहीं पाती है यह बच्चा जो मेरे सांथ आप देख रहे हैं वो मिस्रा जी हैं इनकी उम्र का जाएजा मैं भी नहीं जान रहाँ कि कितने बरस नहीं हैं लेकिन चूनी भी आप देख सकते हैं अच्छे व्रामर्ण हैं और पूरी जानकारी इनके पास है मैं इनसे बातचीत किया और किसी कारण बस मैं इनके हाँ रुका और दस मिनिट बैठा तो धेरे से आते हैं मैंने इनको खुद बुला कि महराज जी मेरे पास आप आईए तो आते हैं अच्छे अच्छे इस लोग सुनाते हैं आज भारत की राष्टगान को गाना भी एभी सवाल है तमाम लोग भूलते जा रहे हैं लेकिन यह छोटा सा बच्चा भारत की राष्टगान को सुनाता है और तमाम चीजों को मैंने जब जानकारी लिया तो बताने में क पहिं कहीं कोई भी कसर नहीं छोड़ता सबसे पहले तो क्या नाम है आपका ओ मिसरा एक ब्रामठ परिवार में जन्म लेना यह भी सवाल है आप देख सकते हैं कि छोटी सी उमर में इतना फारवड बोलना ओम जी किस क्लास में पढ़ते हैं नर्शरी में नर्शरी में कालेश का क्या नाम है बनवा चलो ठीक है कोई बात नहीं तुम्हारे दादा का क्या नाम है क्लार मिचला मम्मी का नाम पापा का नाम कौन पापा का तुम्हारे पापा का डैरी का पभी मिचला चला अच्छा मिच पढ़ते हैं तो यह बच्चा लगातार बड़ा ही हो नहार है छोटी सुमर में अपनी प्रदिभाओं को निखार रहा है मैं इसे सुनता हूं कोई जो राष्टगान आप भारत का करन्द क्या है राष्टगान सुनाओ तुम्हेवा माता चत्ता तुम्हेवा तुम्हेवा शल्लम पूश्य गेंड़ा और क्या है जनगर मने अगिना जक्क जया है भारत भाग्च बिराता पंजाब चिंद गुजराता मराता ता बिल्ला उच्छ बलवन्दा बिन्दैमा चला यवना गंगा उचला चला जिकरंगा जब शुक नामे जागे जब शुक जाशिक मागे था है जब शुय गाता जनगर मने अगिना एक जया है जया है जया है जया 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 है फालन मता की जया फालन मता की राश्टगान का बड़ा ही क्रिडिकल वर्ड होता है अभी मैं अच्छे लोगों से इसकी बात करूंगा तो नहीं कह सकते हैं जनगर्मन गर्ड यह छोटी सी उमर में जनगर्मन भारत का राश्टगान गाना यह कहीं कहीं आप में एक सवाल है और क्या हर संभू कोई गा रहत क्या बात है लगातार इनसे जब मुरी मुलाकात आज हुई तो हमने कहा कि यह बहुत ही प्रखर बच्चा है अगर यह आगे चल कर कुछ ने कुछ तो बनना इसको तह है जब हमने देखा इसकी एक ब्रामण की जो कहा जाता ही पाचान होती है ब्रामण की सबसे बड़ी पाचान देख सकते हैं आप इनको देखेने के बात मैंने खुद इनको महराजी के नाम से पुकारा और इन्हों अपनी प्रदिभाओं का कहीं जो भी इनके पास प्रदिभाओं हैं उनको बताया तो हमने कहा एक छोटा सा इंटर्वी उनका मैं कर देता हूँ और क्या जानते हो तुम चलिए बहुत बहुत धन्यवाज एक छोटा सा बालक आज छोटी सी उमर में हमें लगता है कि तीन से चार साल की स्याओ उमर इसकी नहीं है लेकिन अपनी प्रदिभाओं को दिखाना ये भी सवाल है छोटे बच्चों में इतना ज्यादा गूर नहीं होता है ये आगे चल कर कुछ न कुछ इसको बनना आता है तमाम ब्रामण की बच्चों हमने देखा लेकिन इस बच्चे का कुछ अलग नजरिया था अला कि कैमरा पर बोलना भी सवाल है माइक से बच्चे डर जाते हैं तो हला कि इतना सास करके बोल रहा है चलो बेटा बहुत बहुत धन्यवाद तुम मेरे साथ जुड़े थे आगे और बढ़ते रहो जैहिन जैवारत